Hello everyone, welcome to our channel, हमारी आज के वीडियो को टोपिक है टेलिफोन की आत्मकथा हिंदी निभन, तो चलिए शुरू करते हैं मैं टेलिफोन हूँ, मेरा कारे लोगों को एक दूसरे से बात करवाना है आज कल मेरा ही एक प्रारूप है जिसे लोग चलाना बहुत पसंद करते हैं, जिसे मोबाइल कहा जाता है लेकिन मैं टेलिफोन हूँ, जो कई ओफिसों में आज कल देखने को मिलता हूँ आज से कुछ समय पहले मेरा प्रसलन सबसे ज़्यादा था लोग अपने घरों में, ओफिसों में मुझे लगाना, मेरे द्वारा बात करना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते थे मैं नया नया था और जिसके घर में लगाया जाता था, लोग उस घर की काफी तारीफ करते थे लेकिन धीरे धीरे मेरा प्रसलन कम होता गया क्योंकि बहुत से लोगों ने धीरे-धीरे मुझे अपने घरों में लगाना शुरू कर दिया और कुछ सालों बाद मोबाइल फोन आ गया और फिर लोग मोबाइल फोन चलाने में ज्यादा रूची लेने लगे क्योंकि मोबाइल फोन सिर्फ एक फोन नहीं होता बलकि उसमें बहुत कुछ होता है मोबाइल फोन में आप इंटरनेट चला सकते हो मोबाइल फोन में आप गेम भी खेल सकते हो इसके अलावा आप वीडियो देख सकते हो वीडियो कॉल भी कर सकते हो वास्ता में मोबाइल फोन अपने आप में बहुत ही महत्वपुन होता है आज से कुछ सालों पहले जब मेरा विश्कार हुआ तब मैं काफी खुश था जो वैज्ञानिक मुझे इस दुनिया में लेकर आया मैं उस वैज्ञानिक का दिल से शुक्रिया आदा करता हूँ मैं अपने जीवन में आज भी बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं कुछ लोगों के लिए काफी महत्वपुन हूँ मैं अक्सर जिस भी ओफिस में लगाया जाता हूँ ओफिस के लोग दिन दिन भर अपने ओफिस के कार्यों की वज़ा से मेरे द्वारा बातचित करते हैं मेरे जीवन की आत्मकता बस इतनी ही है तो फ्रेंट्स इस तरीके से आप टैलिफोन के आत्मकता हिंदी निबन लिख सकते हैं आई होप ये वीडियो आपके लिए हैलफुल हैगी वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक शेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद